बच्चों, लेखांकन के परिचय में आपने देखा कि जब कोई व्यापारी अपने व्यापार के अंतर्गत किए गए सौदों का लेखा करता है तो वो किस प्रकार बहुत सारे लेखांकन के अंतर्गत उन्हें लिखता है। ऐसा वो इसलिए करता है ताकि व्यापार में कौन-कौन से व्यवहार हुए हैं, किस-किस तरह के लेन देन हुए हैं, किसके साथ हुए हैं, इन सब चीज़ों को वो लंबे समय तक याद नहीं रख सकता। तो जब भी उसको ज़रूरत पड़ती है उन लेखों की, वो खोलकर बहुत आसानी से अपने व्यापार के अंतर्गत किए गए व्यवहार को वो देख सकता है। हमने देखा था कि किस प्रकार हम विभिन्न प्रकार के जनरल प्रविष्टियों, खाता बही और अन्य कई तरह के बहियों के द्वारा व्यापारी अपने व्यवहार को लिखता है। लेकिन इन खातों के अंतर्गत जब ये व्यवहार लिखे जाते हैं तो क्या वो ऐसे ही लिख दिए जाते हैं कहीं पर भी बिना किसी नियम, बिना किसी सिद्धांत के? नहीं। जब भी कोई व्यापारी अपने व्यापार में किए गए व्यवहारों का लेखा करता है तो वो कुछ सिद्धांतों का पालन करता है। यही सिद्धांत लेखांकन के सिद्धांत कहलाते हैं। तो आज हम देखेंगे कि क्या है लेखांकन के सिद्धांत। लेखांकन के सिद्धांतों की अगर हम बात करें तो यहाँ पर हम कुछ शब्दावली का प्रयोग करेंगे। सबसे पहले हम देखते हैं कि यहाँ पर हम कौन-कौन सी टर्मिनोलॉजी यानी कौन-कौन सी शब्दावली का प्रयोग हम करेंगे। यहाँ हम जिस शब्दावली का प्रयोग करेंगे उसमें सबसे पहले होगा लेखांकन, लेखों का अंकन करना, उन्हें लिखना। हम देखते हैं कि जब कोई व्यापारी व्यवहार करता है, व्यापार करता है, तो उसका व्यवहार कुछ इस तरह से होता है। किसी व्यक्ति को वो सामान बेचता है, वो नगद भी बेच सकता है और उधार भी बेच सकता है। जब वो नगद माल बेचता है तो रोकड़, रोकड़ या बैंक के रूप में उसके पास जो आय आती है वो उसकी आगम है, आय है उसकी। और अगर वो उधार बेचता है तो उसके कुछ लेनदार बनते हैं। इन शब्दावली को आपने पिछले अध्यायों में भी जाना है। तो लेखांकन के अंतर्गत इन्हीं सब व्यवहारों का लेखा किया जाता है, यानी लेखों के रूप में इन व्यवहारों को अंकित कर देना, लिख देना ही लेखांकन कहलाता है। दूसरी जो शब्दावली आएगी यहाँ पर वो होगी अवधारणा। अवधारणा यानी किसी भी विषय वस्तु के बारे में बनाई गई कोई मान्यता, कोई नियम या शर्तें। जैसे अभी हमने जाना कि कोई भी व्यापारी जब क्रय विक्रय या व्यापार व्यवहार से संबंधित लेखों को अंकित करता है तो वो ऐसे ही बिना किसी नियम सिद्धांतों के उनका लेखांकन नहीं करता है, बल्कि वो कुछ अवधारणाओं, कुछ सिद्धांतों और कुछ नियमों को लेकर आगे चलता है। तो क्या होती है अवधारणा, ये हम जानेंगे।
उसके बाद भारत में लेखांकन मानक। भारत में लेखांकन मानक की अगर हम बात करें तो 1977 में भारत में चार्टर लेखांकन संस्थान की स्थापना के साथ ही जो लेखांकन मानक बोर्ड है उसने अंतर्राष्ट्रीय मानकों के आधार पर लेखांकन के लिए कुछ सिद्धांतों के निर्धारण की बात कही। जब हम प्रविष्टियों को करेंगे, जब हम व्यवहारिक रूप से एंट्रीज करेंगे तो कई बार हम देखेंगे कि बहुत से नियमों का लेखांकन मानकों का प्रयोग करते हुए हम वो प्रविष्टियाँ करेंगे। वैसे ही इसमें अगला जो शब्द आता है वो है लेखांकन सिद्धांत, जिसके बारे में हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे, यानी कि वो कौन-कौन से सिद्धांत है जिनका पालन करते हुए किसी भी व्यापारी द्वारा व्यवहार में लेखे किए जाते हैं। तो अगर हम लेखांकन सिद्धांतों की बात करें तो इन सिद्धांतों को हम अध्ययन में सुविधा के दृष्टिकोण से दो भागों में बांट सकते हैं। पहला हो सकता है लेखांकन की आधारभूत मान्यताएँ या अवधारणाएँ, और दूसरा हम यहाँ पर देखेंगे महत्वपूर्ण अवधारणाएँ। तो चलिए देखते हैं कि लेखांकन के सिद्धांतों की जो आधारभूत मान्यताएँ हैं या अवधारणाएँ हैं वो कौन-कौन सी है। इसके अंतर्गत सबसे पहली अवधारणा हम देखते हैं लेखांकन अस्तित्व की मान्यता या अवधारणा। अस्तित्व की अगर हम बात करें तो हम देखते हैं कि व्यापार का जो अस्तित्व होता है वो व्यापार के स्वामी से पूरी तरह से पृथक यानी कि अलग-अलग होता है। सामान्य बोलचाल की भाषा में हम ये कह सकते हैं कि ये अमुक व्यक्ति का व्यापार है, ए ने इस व्यापार को किया यानी ये उसका व्यापार है। ए जब भी चाहेगा इस व्यापार से वो संपत्ति ले लेगा, कोई भी वस्तु को वो ले लेगा, बना हुआ माल ले लेगा, ऐसा लगता है, लेकिन वास्तव में ऐसा है नहीं। यहाँ पर अगर ए कोई व्यापार करता है तो उसका व्यापार और ए स्वयं दोनों अलग-अलग है, यानी दोनों का अस्तित्व अलग है। यही कारण है कि अगर जो व्यापार का स्वामी होता है वो अगर व्यापार से किसी भी प्रकार से माल का या पैसे का उपयोग अपने निजी हित के लिए करता है, अगर वो निजी रूप से पैसे या माल का प्रयोग करता है तो उसे हम आहरण के नाम से उसकी प्रविष्टि करते हैं। यानी वो एक ऐसी राशि है जो व्यापार के लिए प्रयुक्त नहीं की गई है, बल्कि व्यापार के स्वामी ने उसको निजी प्रयोग के लिए निकाला है, इसीलिए हम उसको आहरण बोलते हैं। दूसरा, जब कोई व्यवसायी व्यवसाय में पूंजी लगाता है तो क्योंकि वो स्वामी है, उसने पूंजी लगाई और व्यवसाय प्रारंभ किया, तो फिर ऐसा क्यों होता है कि पूंजी को हम अलग से दायित्व के रूप में लेखा करते हैं?
इसीलिए ऐसा होता है क्योंकि ये माना जाता है कि व्यापार के स्वामी का अस्तित्व और व्यापार का अस्तित्व दोनों अपने आप में पृथक पृथक हैं। अब क्योंकि व्यापार के स्वामी ने व्यापार में पूंजी लगाई है तो एक दायित्व तो यहाँ पर ये उत्पन्न हो जाता है कि उस पूंजी को वापस व्यापार के स्वामी को प्राप्त करना है। तो यहाँ पर ये मान लिया जाता है कि उत्तरदायित्व जो है वो अलग-अलग है और अस्तित्व जो है वो व्यापार का अलग है और व्यापार के स्वामी का अलग है। दूसरी अगर हम यहाँ मान्यता की बात करें तो हम देखते हैं कि चालू व्यवसाय की अवधारणा की हम बात करते हैं, यानी कि हम जब व्यवसाय करते हैं तो हमारी ये मान्यता, हमारी ये धारणा बनी रहनी चाहिए कि व्यवसाय जो है वो चालू है, सतत है, क्योंकि व्यवसाय से संबंधित क्रय विक्रय, लेन देन, लाभ हानि, इन सब का लेखा जोखा हम जब भी करते हैं हम ये मान के चलते हैं कि ये जो व्यवसाय है जो हमने प्रारंभ किया है ये सतत चलते रहेगा। तभी हम लगातार जो शेयर होल्डर्स होते हैं उनको आमंत्रित करते हैं, तभी हम लगातार हमारे जो बैलेंस शीट होते हैं, हम जब प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बनाते हैं उनको हम नेक्स्ट ईयर ट्रांसफ़र करते रहते हैं। कहीं ना कहीं हमारी मान्यता ये बनी रहती है कि व्यापार जो है वो सतत चलते रहेगा, लगातार वो जारी रहेगा। तीसरी जो मान्यता है यहाँ पर ये है मुद्रा मापन की मान्यता, यानी कि हम जिस अवधारणाओं और सिद्धांतों की बात कर रहे हैं ये उन्हीं व्यापार में, उन्हीं व्यवसाय में अप्लाई होगी जहाँ पर जो व्यवसाय या व्यवहार होते हैं वो मुद्रा में किए जाते हैं, यानी जहाँ पैसों के लेन देन की बात हो, पैसों के आधार पर क्रय विक्रय की बात हो। हालाँकि हम ये कह सकते हैं कि क्रय विक्रय कई बार उधार भी होते हैं, लेकिन जब वो उधार होते हैं तो तुरंत के तुरंत हमारे देनदार या लेनदार की उत्पत्ति हो जाती है और कहीं ना कहीं हम उसकी प्रविष्टि दायित्व या संपत्ति में डालकर कर देते हैं, या ये मान लिया जाता है कि भविष्य में हम उन लेनदार को हमको पेमेंट करना है या देनदारों से हमको वसूली करनी है, तो कहीं ना कहीं ये व्यवहार मुद्रा से ही संबंधित होते हैं। तो कुल मिलाकर ये कहा जा सकता है कि लेखांकन की एक अवधारणा ये भी है कि ये उन्हीं व्यवसायों पर इन सिद्धांतों को हम अप्लाई करते हैं जहाँ पर मुद्रा के द्वारा व्यापार या व्यवसाय किया जा रहा हो। वैसे ही इसकी एक अवधारणा है लेखांकन अवधि की अवधारणा, यानी कि एक निश्चित अवधि को ध्यान में रखते हुए लेखों का किया जाना। सामान्य तौर पर जब हम वित्तीय वर्ष की बात करते हैं तो ये जो लेखांकन की अवधि है ये 1 अप्रैल से प्रारंभ होती है और 31 मार्च को समाप्त हो जाती है, जिसे हम वित्तीय वर्ष भी कहते हैं। 1 अप्रैल को जो कंपनी होती है वो अपने नए खातों को ओपन करती है, स्टार्ट करती है। गत वर्ष 31 मार्च का जो उसका चिट्ठा रहता है या उसके जो संपत्ति या दायित्व रहते हैं वो सारे क्लोजिंग बैलेंस शीट में चले जाते हैं और जैसे ही वो एक अप्रैल को फिर से अपना व्यवसाय प्रारंभ करते हैं तो वो ओपनिंग बैलेंस शीट के साथ फिर फिर से पुनः अपना व्यवसाय वो प्रारंभ कर लेते हैं। तो यहाँ पर जब हम लेखांकन अवधि की बात करते हैं तो वो एक अप्रैल से 31 मार्च तक गिनी जाती है और इसे ही हम वित्तीय वर्ष भी कहते हैं। लेकिन कई बार कुछ कंपनियाँ कैलेंडर वर्ष के आधार पर भी वित्त का लेखा करती हैं, जिन्हें हम 1 जनवरी से प्रारंभ करके 31 मार्च की समाप्ति तक गिनते हैं। अब ये तो थी लेखांकन की आधारभूत मान्यताएँ या अवधारणाएँ। अब हम दूसरी इसकी जो मान्यता या अवधारणा है, यानी कि महत्वपूर्ण अन्य अवधारणाओं की अगर हम बात करें तो उसमें सबसे पहले जो अवधारणा आती है वो है लागत की अवधारणा। वास्तव में लागत की अवधारणा ये बताती है कि संपत्तियों का हम जो वैल्यूएशन करते हैं वो लागत मूल्य पर किया जाना चाहिए। एक्चुअली बाजार मूल्य जो होता है वो फ्लक्चुएट होते रहता है, चेंज होते रहता है। हमने अर्थशास्त्र में भी देखा था कि किस तरह से आ, मांग और पूर्ति की जो शक्तियाँ होती हैं वो बाजार मूल्य को लगातार फ्लक्चुएट करती हैं, परिवर्तन करती रहती हैं। यही कारण है कि एक लागत की अवधारणा बना दी जाती है, यानी जब भी संपत्तियों की वैल्यूएशन की जाएगी लागत मूल्य पर की जाएगी। और दूसरी बात, जब मूल्यह्रास के कैलकुलेशन की अगर बात आती है, डेप्रिसिएशन जब हम कैलकुलेट करते हैं तो वो भी हम स्थायी संपत्तियों के लागत पर ही करते हैं। दूसरी अवधारणा की हम बात करें तो ये है आय प्राप्ति की अवधारणा। आय प्राप्ति या आगम की अवधारणा में हम देखते हैं कि आय प्राप्ति की जो तिथि है वो क्या निर्धारित की जाए। सामान्य तौर पर जिस दिन हमको राशि प्राप्त हुई उस दिन हम उस उसे अपने अकाउंट में रिसीव में हम उसको लिखते हैं, लेकिन वास्तव में आय प्राप्ति उसी दिन मान ली जाती है जिस दिन क्रय या विक्रय का व्यवहार हो जाता है। यानी कि अगर हम कुछ क्रय करते हैं, अगर हम क्रेता हैं तो हम इसको जिस दिन हमने क्रय किया उसी दिन हम इसको हमने व्यय किया ये मान लेंगे। और अगर हमने विक्रय किया तो जिस दिन वो वस्तु हमारे पास से क्रेता को सुपुर्द कर दी गई उसी दिन हम उस वस्तु की जो कीमत है उसको आय प्राप्ति का आधार मान लेंगे। तीसरी अवधारणा की हम बात करें तो ये एक महत्वपूर्ण अवधारणा है जिसके बारे में हम आगे और विस्तार से पढ़ेंगे, जो कहलाती है द्विपक्षीय अवधारणा। यानी इस अवधारणा के अनुसार ये मान लिया जाता है कि व्यापार में प्रत्येक व्यवहार के दो पक्षकार होते हैं, एक लेने वाला और दूसरा देने वाला। यहाँ हम इसको इस तरह भी समझ सकते हैं कि एक क्रेता होता है और दूसरा विक्रेता होता है। तो प्रत्येक व्यवहार के लिए जरूरी है कि दो पक्ष हो, क्रेता और विक्रेता।
उसके बाद हम यहाँ पर आय और व्यय के मिलान की बात करते हैं। सामान्य सा सिद्धांत ये माना जाता है कि जितनी हमारी आय है उतना ही हम व्यय करेंगे। यही कारण है कि जब हम आगे आने वाली कक्षाओं में जब हम बैलेंस शीट बनाएंगे, जब हम कैश अकाउंट बनाएंगे, जब हम बैंक अकाउंट बनाएंगे, तो हम ये देखेंगे कि ये जो कैश या बैंक अकाउंट है इसका जो टोटल है वो बराबर आता है। इस, ये इसी सिद्धांत पर आधारित है कि जो आय है और जो व्यय है वो दोनों एक दूसरे के बराबर होने चाहिए, यानी कि जितनी आय है उत-, उतना ही व्यय शो किया जाना चाहिए। तो ये आय और व्यय के मिलान की अवधारणा कहलाती है। उसी तरह हम देखते हैं कि पूंजी की अवधारणा, हमने देखा कि व्यापार का जो अस्तित्व है वो व्यापार के स्वामी से अलग है। अब व्यापार का स्वामी जब व्यापार में पूंजी लाता है तो उसको हम बिल्कुल व्यापार से अलग कर देते हैं, व्यापार के स्वामी से हम उस पूंजी को अलग कर देते हैं। हम ये मान लेते हैं कि पूंजी जो स्वामी के द्वारा व्यापार में लाई गई है वास्तव में वो एक प्रकार का उत्तरदायित्व है। अब हम देखें कि लेखांकन के सिद्धांत क्या हैं, तो हमको पता चलता है कि वास्तव में बहुत सारे जो आ, मानक निर्धारित किए गए हैं। जैसे हमने अभी देखा था कि किस प्रकार जो भारत में लेखांकन मानक है उनके अंतर्गत जो लेखों को करने के लिए कुछ मानक निर्धारित किए गए हैं, कुछ नियम बनाए गए हैं, कुछ सिद्धांत बनाए गए हैं। इन्हीं सिद्धांतों को हम लेखांकन के सिद्धांत कहते हैं। और ऐसा इसलिए किया गया है ताकि पूरे देश में जो लेखांकन की प्रक्रिया है वो लगभग एक जैसी हो, यानी एक जैसे ही सिद्धांतों का पालन करते हुए सभी जो व्यापारी हैं वो लेखांकन के सिद्धांतों का पालन करते हुए लेखों को करें। वास्तव में लेखांकन के ये सारे सिद्धांत उन नियम कानून के बारे में ही बताते हैं जिनको फॉलो करते हुए कोई व्यापारी लेखों को बनाता है। अब अगर हम लेखांकन के कुछ महत्वपूर्ण सिद्धांतों की बात करें, यानी कि आधारभूत सिद्धांतों की बात करें, तो उसके अंदर सबसे पहले हम देखते हैं लेखांकन का द्विपक्षीय सिद्धांत। जैसे अभी हमने जाना था महत्वपूर्ण सिद्धांतों के अंतर्गत कि ये मान लिया जाता है कि प्रत्येक व्यवहार के दो पक्ष होते हैं, एक होता है पाने वाला और एक होता है देने वाला, जिसे हम एक उदाहरण के द्वारा इस तरह से समझ सकते हैं। मान लीजिए राम ने श्याम को माल बेचा, तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि दो पक्ष प्रभावित हो रहे हैं। राम ने माल बेचा यानी कि राम विक्रेता है, श्याम को माल बेचा यानी कि श्याम क्रेता है। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि राम और श्याम यानी कि क्रेता और विक्रेता दो पक्ष प्रभावित हो रहे हैं।
बिल्कुल इसी तरह ये अवधारणा कहती है कि जब तक दो पक्षकार नहीं होंगे तब तक कोई भी कार्य व्यवसाय या व्यापार के अंतर्गत किया जाना बहुत मुश्किल है। तो लेखांकन में भी ये माना जाता है कि इनमें उन्हीं आधार पर सिद्धांत बनाए जाते हैं कि लेखांकन के दो पक्षकार होते हैं।
राजेश ने दस हजार रुपए से व्यापार प्रारंभ किया। इस व्यवहार में एक पक्ष रोकड़ तथा दूसरा पक्षकार रोकड़ लगाने वाला राजेश होगा। जहाँ एक ओर रोकड़ संपत्ति, वहीं दूसरी ओर रोकड़ पूंजी के रूप में व्यापार का दायित्व माना जाएगा। अतः व्यवहार का समीकरण होगा संपत्ति बराबर दायित्व। संपूर्ण व्यावसायिक व्यवहारों या लेनदार लेन देनों को भी इसी मान्यता या सिद्धांत के आधार पर लिखा जाता है। लेखाकर्म की दोहरा लेखा प्रणाली का जन्म इसी सिद्धांत के आधार पर हुआ। यही कारण है कि बैलेंस शीट जब बनाई जाती है तो संपत्ति और दायित्व दोनों पक्षों का योग सदैव समान रहता है।
इनमें उन्हीं आधार पर सिद्धांत बनाए जाते हैं कि लेखांकन के दो पक्षकार होते हैं। अब दूसरे सिद्धांत की अगर हम बात करें तो यहाँ पर आता है जांच करने योग्य बाह्य प्रमाण व सिद्धांत। हम जब लेखे करते हैं तो ऐसे नहीं कि दिन भर में अगर हम 10 लोगों को किसी व्यापारी ने माल बेचा तो जब उसको मन आया, जब उसको याद आया तब वो लेखे कर लिया, इस तरह की प्रक्रिया नहीं रहे, इस तरह का काम व्यवहार में नहीं होता है। वास्तव में जब हम लेखांकन सिद्धांतों की बात करते हैं तो यह अपेक्षा की जाती है कि लेखांकन में जो भी प्रविष्टियाँ की गई हैं, जो भी लेन देन अंकित किए गए हैं, उनका कोई ना कोई जांच योग्य बाह्य प्रमाण जो है वो होना चाहिए। आप जब बाजार में जाते हैं या कोई वस्तु आप खरीदते हैं तो आप देखते हैं कि जब भी आप कोई वस्तु खरीदते हैं तो साथ में वो आपको बिल देता है विक्रेता। कई बार जब विक्रेता बिल नहीं देता तो आप उससे डिमांड करते हैं कि आपको वो बिल दे। साथ ही साथ वो जब बिल बनाता है तो उसके पास ही एंट्री हो जाती है कि उसने आपको कितने का माल बेचा। तो इस तरह से दिन भर में जो प्रविष्टियां हुई वो उसकी प्रमाणित हो जाती हैं कि उसने इतने का व्यवहार किया हुआ है, और उसके बाद इन प्रविष्टियों के आधार पर वो अपने व्यवहार में लेखा करता है। तो कहीं ना कहीं यहाँ पर आ, कोई भी लेन देन जिसका कोई प्रमाण ना हो लिख दिया जाना लेखों में अनुचित होता है। इसलिए यहाँ पर इस सिद्धांत की बात कही गई है कि जो भी लेखे लेखांकन के अंतर्गत किए जाते हैं वो प्रमाणित होने चाहिए।
अगले सिद्धांत की हम बात करें तो हम देखते हैं कि ऐतिहासिक लागत का सिद्धांत यहाँ पर आता है। ऐतिहासिक लागत यानी कि हम बोल सकते हैं कि जब हम किसी भी संपत्ति का लेखा करते हैं अपनी पुस्तक में तो हम कोशिश करते हैं कि उन संपत्तियों का जो लेखा हो लागत के आधार पर हो। अब हो सकता है कि वो संपत्ति पुरानी हो, या एक उदाहरण से हम ये कह सकते हैं कि वो तीन चार साल पुरानी संपत्ति थी, लेकिन आज भी जब हम उसका लेखा करेंगे तो लागत पर करेंगे और उसी लागत मूल्य में से हम डेप्रिसिएशन माइनस करते करते जो उसकी वैल्यू आई रहती है उस पर हम उसका लेखा करते हैं। तो ये जो सिद्धांत है ये बताता है कि जो लेखे जो किए जाएंगे वो ऐतिहासिक लागत के आधार पर किए जाएंगे। अगले सिद्धांत की हम बात करें तो आगम निर्धारण, जैसे कि हमने पहले भी देखा था कि आगम यानी कि वास्तव में प्राप्ति कब हुई, इसका निर्धारण कैसे किया जाए। तो यहाँ पर यह सिद्धांत बताता है कि जिस दिन व्यवहार हो गया उस दिन आगम का निर्धारण मान लिया जाता है। यानी कि एक विक्रेता ने जिस दिन माल बेच दिया, क्रेता के पास वो माल पहुंच गया, वो जो डेट है, वो जो टाइम है, उसी को, उसी समय को आगम या उसी तिथि को आगम का निर्धारण कर लिया जाना चाहिए। दूसरी बात आती है यहाँ पर पूर्ण प्रकटीकरण की अवधारणा, यानी एक व्यापारी से, एक व्यवसायी से, एक उद्यमी से हमेशा ये एक्सपेक्ट किया जाता है कि वो अपनी व्यवसाय की किसी स्थिति को छुपाएगा नहीं। व्यवहार में ऐसा देखने को मिलता भी है कि जो कंपनी के फॉर्म के जो रिकॉर्ड रहते हैं कई बार वो प्रॉपर वैसे होते नहीं है जैसे कि कंपनी में व्यवहार हुआ है। टैक्स से बचने के लिए यानी कर अपवंचन के कारण कई बार ऐसा होता है कि जो व्यवसायी होते हैं वो अपने व्यवसाय की वास्तविक आर्थिक स्थिति को छुपाने का प्रयास करते हैं। लेकिन लेखांकन सिद्धांत की अवधारणा ये मानती है कि प्रत्येक व्यवसायी, व्यापारी, उद्यमी सभी को उनके व्यापार में संपत्ति की क्या स्थिति है, दायित्व की क्या स्थिति है, आय व्यय या लाभ हानि की क्या स्थिति है, इसका स्पष्ट ब्यौरा प्रस्तुत किया जाना चाहिए। इसी तरह से हम देखते हैं कि मिलान की अवधारणा है। मिलान की अवधारणा कुछ निश्चित सिद्धांतों पर आधारित है। आइए देखते हैं वो कौन-कौन से सिद्धांत हैं।
मिलान सिद्धांत के अंतर्गत हम देखते हैं कि ये सिद्धांत लेखांकन अवधि में व्यवसाय द्वारा अर्जित आगम एवं किए गए व्ययों के लेखांकन संबंधी नियमावली को स्पष्ट करता है। लेखांकन अवधि में प्राप्तियों तथा किए गए व्ययों का निर्धारण किया जाना चाहिए एवं अवधि के आधार पर ही इनका लेखांकन किया जाना चाहिए। आगम एवं व्ययों के मिलान के समय निम्नलिखित तथ्य महत्वपूर्ण होते हैं। पहला, लाभ हानि खाते में जब आगम के किसी मद को आय पक्ष में लिखा जाता है तो उस आगम को अर्जित करने से संबंधित संपूर्ण व्यय के मदों को खाते के व्यय पक्ष में लिखा जाना चाहिए, चाहे इन व्ययों का नगद भुगतान किया गया हो या ये अदत्त व्यय हो।
दूसरा, जब आगामी वर्ष में से संबंधित आगम के व्ययों का भुगतान चल वर्ष में किया जाता हो तो इन्हें चल वर्ष के चिट्ठे यानी बैलेंस शीट के संपत्ति पक्ष में पूर्व दत्त व्यय यानी प्रीपेड एक्सपेंस के रूप में प्रदर्शित किया जाना चाहिए। तीसरा, वर्ष के अंत में बचे हुए माल के स्कंद यानी क्लोजिंग स्टॉक की संपूर्ण लागत को आगामी वर्ष का लागत व्यय मानकर बहियों में प्रदर्शित किया जाना चाहिए। चौथा, ऐसे व्यय जो चल वर्ष के प्राप्तियों या आगम से संबंधित हैं तथा जिनका भुगतान आगामी वर्ष में किया जाना है, इन व्ययों को चल वर्ष के चिट्ठे यानी कि बैलेंस शीट के दायित्व पक्ष में अदत्त व्यय यानी आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस के रूप में प्रदर्शित किया जाना चाहिए।